हाँ जी दोस्तों, नमस्कार। तीन चीज़ें ऐसी हैं जिनका सेवन आपको हर रोज़ ज़रूर करना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ क्यों। सबसे पहली चीज़ है हल्दी। आपको आधा चम्मच कच्ची हल्दी हर रोज़ ज़रूर खानी चाहिए किसी भी कीमत पर, क्योंकि हल्दी आपके शरीर में सूजन को दूर कर देती है। सूजन दूर होने से आपके शरीर में बहुत सारी बीमारियाँ ठीक होती हैं, जैसे डायबिटीज़, आर्थराइटिस, हार्ट डिजीज। हल्दी खाने से डायबिटीज़ में बहुत फर्क पड़ता है और हल्दी खाने से जोड़ों का दर्द दूर हो जाता है और हल्दी खाने से हार्ट डिजीज नहीं होती, क्योंकि ये सभी बीमारियाँ शरीर में सूजन से संबंधित हैं। जब सूजन कम होती है तो ये बीमारियाँ भी कम होती हैं। हल्दी खाने से ब्रेन फंक्शन बढ़ जाता है, आपकी याददाश्त बढ़ जाती है, आपकी सोचने समझने की ताकत बढ़ जाती है, आपका दिमाग तेज हो जाता है। और हल्दी खाने से दिमाग से संबंधित बीमारियाँ नहीं होती, जैसे अल्जाइमर डिजीज नहीं होती, पार्किंसन डिजीज नहीं होती और डिप्रेशन नहीं होता। हल्दी कैंसर से बचाती है। हल्दी खाने से कैंसर नहीं होता और अगर किसी को कैंसर है और वह हल्दी का सेवन करे तो उसे अपनी बीमारी को ठीक करने में बहुत हेल्प मिलती है, सहायता मिलती है। हल्दी एजिंग को दूर करती है, यानी समय से पहले बुढ़ापा नहीं आता, समय से पहले आपके चेहरे के ऊपर झुर्रियां नहीं पड़ती, आपकी त्वचा के ऊपर चमक रहती है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हल्दी ज़रूर खाएं। दूसरी चीज़ है टमाटर। आपको हर रोज़ कम से कम एक टमाटर का सेवन ज़रूर करना है कच्चे रूप में, यानी कच्चा सलाद के तौर पर काट कर कम से कम एक टमाटर, ज़्यादा खाएंगे तो बहुत अच्छा होगा। टमाटर खाने से हार्ट हेल्थ इंप्रूव होती है, आपके दिल की सेहत में सुधार होता है, आपको दिल से संबंधित बीमारियां नहीं लगती, कोलेस्ट्रॉल कम होता है, ब्लड प्रेशर कम होता है। टमाटर खाने से कैंसर नहीं होता, टमाटर कैंसर से बचाता है। टमाटर स्किन हेल्थ को इंप्रूव करता है, आपकी त्वचा के ऊपर दाग धब्बे झाइयां इनको ठीक करता है। तो हेल्दी स्किन के लिए टमाटर खाएं। टमाटर डायबिटीज को ठीक करता है, आपको शुगर लेवल को मेंटेन करने में मदद करता है और अगर किसी को डायबिटीज नहीं है तो डायबिटीज से बचाव करता है। टमाटर कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है, कब्ज को दूर करता है। टमाटर आपका पेट साफ करने में सहायता करता है। अगर आपका पेट साफ होगा तो आपको बहुत सारी बीमारियां नहीं लगेंगी। टमाटर आपकी आंखों के लिए बहुत अच्छा है, आपकी दृष्टि को बरकरार रखता है, आपकी नज़र उम्र से पहले, समय से पहले कमजोर नहीं होती और आंखों से संबंधित और भी बहुत सारी बीमारियों को टमाटर होने से रोकता है। इसलिए कम से कम हर रोज एक टमाटर जरूर खाएं। तीसरी चीज है केला। आपको हर रोज कम से कम एक केला जरूर खाना है, क्योंकि केला आपके रेड ब्लड सेल्स की मात्रा को बढ़ाता है। रेड ब्लड सेल्स की मात्रा बढ़ने से शरीर को बहुत सारे फायदे होते हैं। केला आपके लीवर और आपकी किडनी में से जो केमिकल्स होते हैं उनको बाहर निकालता है। किडनी और लीवर में बहुत सारे केमिकल्स जमा हो जाते हैं, क्योंकि हम जो भोजन खाते हैं, जिस हवा में सांस लेते हैं, जो पानी पीते हैं, उनमें केमिकल्स होते हैं। ये केमिकल्स किडनी में और लीवर में जाके जमा होते हैं और ये दोनों अंग इन केमिकल्स को शरीर से बाहर निकालते हैं। केला इन दोनों अंगों की सफाई करता है, जिससे आपके ये दोनों अंग स्वस्थ रहते हैं। तो किडनी और लीवर को मेंटेन करने के लिए, किडनी और लीवर की अच्छी सेहत के लिए रोजाना केला जरूर खाएं। केला आपके नर्वस सिस्टम को बेहतर बनाता है। नर्वस सिस्टम से संबंधित जितनी बीमारियां होती हैं उनको रोकता है और उनको ठीक करता है।
जो डायबिटीज़ पेशेंट हैं, जिन्हें न्यूरोलॉजी की समस्या है, उनके लिए केला बहुत अच्छा है, क्योंकि केला नर्वस सिस्टम को बेहतर बनाता है। केला स्किन हेल्थ को इम्प्रूव करता है। आपकी त्वचा के ऊपर अगर कोई समस्या है तो आपको केला ज़रूर खाना चाहिए। केला हार्ट हेल्थ को बढ़ाता है, दिल की सेहत को सुधारता है, ब्लड प्रेशर को कम करता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, आपको हार्ट अटैक होने के खतरे को कम करता है। केला डाइजेशन को बढ़ाता है, आपके पाचन को सुधारता है। जिसका पाचन मजबूत है उसे कोई बीमारी नहीं लगती, इसलिए रोजाना केला ज़रूर खाएं। केला खाने से पेट के अल्सर ठीक हो जाते हैं। अगर आप रोज केला खाएंगे तो आपको अल्सर होंगे ही नहीं, और जिन्हें हो चुके हैं वह केला खाएंगे तो अल्सर ठीक हो जाएंगे। तो इतने सारे फायदे हैं हल्दी, टमाटर और केला खाने के। तो मैं एक बार फिर से बता दूं, हल्दी आपको हर रोज कम से कम आधा चम्मच ज़रूर खानी है। पानी में घोलकर या दूध में घोलकर आप किसी भी तरीके से खा सकते हैं और दिन में किसी भी समय खा सकते हैं। सुबह खाली पेट खा लीजिए, दोपहर को खा लीजिए, शाम को खा लीजिए, रात को खा लीजिए, कभी भी खा लीजिए। और कम से कम एक टमाटर ज़रूर खाना है, ज़्यादा खाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। और कम से कम एक केला ज़रूर खाना है, ज़्यादा खाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने जानने वालों तक पहुंचाएं ताकि वह भी इस जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।